हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? बेटा आज बड़ा खुशी का दिन है क्योंकि कक्षा 10 और कक्षा 12 का यूपी बोर्ड का रिजल्ट बेटा आ चुका है। जैसा कि आपको पता है कि दोपहर में दो बजे आपका रिजल्ट जारी हुआ था और सभी साथियों का बहुत ही शानदार रिजल्ट रहा। Pathshala 247 के जितने भी साथी थे उन सभी ने बहुत ही अच्छा स्कोर किया है और आप लोगों का स्कोर देख के Pathshala 247 की पूरी टीम का दिल एकदम गदगद है। तो आप लोगों के मन में एक ख्याल आ रहा था, उस ख्याल का जवाब देने के लिए आज मैं आपके सामने उपस्थित हूं। तो सभी साथी वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। कई बार हमारे मन में ख्याल आता है कि यूपी में टॉप टेन की जो मेरिट लिस्ट है उसमें कितने विद्यार्थी होते हैं। तो बेटा मैं आपको बता देता हूं, यूपी बोर्ड ने जो टेप टॉप टेन की मेरिट लिस्ट जारी की है, यानी टॉप दस विद्यार्थियों की जो लिस्ट जारी की है, उसमें बेटा एक रैंक पर बहुत सारे लोग भी पॉसिबल हैं, जैसा कि इस मेरिट लिस्ट में आपको दिखाया गया है। आपने सुना होगा टॉप वन पे, टू पे, थ्री पे, फोर्थ रैंक किस किस की आई है। तो एक एक रैंक पर कितने लोग हैं। कई बार आपको फील होता है कि सर उन्होंने चौथी रैंक तो कुछ और बताई थी और यहाँ पर चौथी रैंक कुछ और है, तो ऐसा नहीं है बेटा, क्योंकि एक रैंक पर कई सारे लोग संभव हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। इस बात का पूरा का पूरा जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। जैसा कि वीडियो का थंबनेल है, यूपी बोर्ड रिजल्ट कक्षा 10 और 12 की टॉपर्स की जो लिस्ट है, और इन टॉपर्स हमको क्या-क्या ज्ञान मिलने वाला है, क्योंकि इस बार हमको भी बेटा यानी आपको भी टेंथ और ट्वेल्थ का बोर्ड परीक्षाएं देनी है, तो सभी छोटे भाई बहनों के लिए ये लिस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये पूरा का पूरा वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या एक ही रैंक पर कई सारे साथी पॉसिबल है? तो इसके लिए आप सभी साथी वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कक्षा 10 की जो मेरिट लिस्ट सरकार ने जारी की है, यानी यूपी बोर्ड ने जो जारी की है, उसको समझने का प्रयास करते हैं। यानी अगर पहली रैंक पर हम लोग बात करें तो प्राची निगम, यानी हमारी बहन है प्राची निगम, सीतापुर की रहने वाली है, इन्होंने रैंक वन हासिल की है। यानी सीतापुर से इस बार यूपी बोर्ड में कक्षा 10 में टॉप वन रैंक के अंदर ये आई है। और ये कहाँ की है? सीता बाल विद्या मंदिर इंटर कॉलेज महमूदाबाद में पड़ता है, सीतापुर में। और सबसे अच्छी बात है इनके नंबर कितने हैं बेटा, तो इनके 600 में से पाँच सौ इक्यानवे नंबर हैं। अगर आप भी अपनी रैंक वन लाना चाहते हैं तो बेटा आपको 600 में से 590, इक्यानवे, बानवे नंबर लाने पड़ेंगे, यानी 590 के समथिंग में आपकी रैंक वन आ सकती है। क्योंकि सीतापुर से जो पहली रैंक आई है, तो पहली बात तो Pathshala 247 की पूरी टीम सीतापुर की बहन, सीतापुर की इस बहन के लिए, प्राची निगम के लिए बहुत बहुत बधाई देती है, ठीक है। और इनसे प्रेरणा लेकर आप सभी लोग भी इस तरीके के रिजल्ट को गेन कर सकते हैं। उसके लिए बेटा हमको पूरी प्लानिंग करनी होगी, उसी तरीके से हमको पढ़ाई करनी होगी। यानी पहली रैंक पर सिर्फ एक अकेली है ये, जिनका नाम है प्राची निगम। सेकंड रैंक पर दीपिका सोनकर, फिर से हमारी एक बहन है दीपिका सोनकर, जिनकी सेकंड रैंक आई है। और इनके नंबर जानते हैं बेटा कितने आए हैं? इनका एक नंबर कम है, यानी 590 नंबर आए हैं। यानी अगर आपको टॉप फाइव के अंदर रहना है तो आपको 590 नंबर के आस पड़ोस आपको नंबर लाने पड़ेंगे। अब आते हैं थर्ड रैंक पर बेटा।
थर्ड रैंक पर कोई एक व्यक्ति नहीं है, बहुत सारे लोग हैं इसमें। थर्ड रैंक पर देखो, सीतापुर से ही फिर से एक रैंक आई है। हाँ जो सेकंड रैंक थी वो फतेहपुर से आई है, यानी जो बहन हमारी दीपिका सोनकर, ये फतेहपुर की रहने वाली है। सीतापुर से बेटा तीसरी रैंक भी है, सीता बाल विद्या मंदिर इंटर कॉलेज, यानी सेम विद्यालय से रैंक है ये, यानी नव्या सिंह है, इनकी भी तीसरी रैंक है, क्योंकि इनके नंबर है पांच सौ अट्ठासी, पांच सौ अट्ठासी नंबर बेटा श्वेता सिंह के भी नंबर है, सॉरी स्वाति सिंह के भी नंबर है, यानी इनकी भी तीसरी रैंक आई है यूपी में। तीसरी रैंक और किसकी आई है? दीपांशी सिंह सेंगर, इनके भी पांच सौ अट्ठासी नंबर, इनकी भी तीसरी रैंक है बेटा। तीसरी रैंक एक और है अर्पित तिवारी भैया जी, यानी इनकी भी तीसरी रैंक है, यानी तीसरी रैंक पर एक व्यक्ति नहीं है, पहली पर इकलौते हैं, सेकंड पर इकलौते हैं, थर्ड पर दो तीन चार लोग हैं। गिनते कितने लोग हैं? देखो एक दो तीन चार, यानी तीसरी रैंक जो आई है वो यूपी में चार लोगों की आई है, यानी तीसरी रैंक का जो टैग मिलेगा वो बेटा चार लोगों को मिलेगा। बात आप समझ रहे हैं? अब चौथी रैंक पर बात करें तो चौथी रैंक पर वैष्णवी जी की आई है, ये सीतापुर की रहने वाली है, यानी सीतापुर का इस बार रिजल्ट बहुत ही शानदार रहा है। ठीक है, तो इस बार ऐसा नहीं कि हर बार सीतापुर का ही बहुत शानदार रहने वाला है, अगली बार आपकी डिस्ट्रिक्ट का रिजल्ट भी बहुत शानदार हो सकता है, बट उसके लिए हमको पहले दिन से ही पूरी लगन से पढ़ाई करनी होगी, यानी आपको अपनी पढ़ाई पहले दिन से ही अच्छे से जारी रखनी होगी। इसके अलावा बेटा जालौन से इसका की रैंक भी चौथी आई है, प्रयागराज से राज सिंह की भी रैंक चौथी है, फतेहपुर से फिर दीपिका देवी की चौथी रैंक है, अंबेडकर नगर, नगर से नमिता वर्मा की भी चौथी रैंक है, यानी फोर्थ रैंक पर भी एक व्यक्ति नहीं है। कितने हैं? एक दो तीन चार पांच, यानी चौथी रैंक पर बेटा पांच लोग हैं। अब बात आप समझने का प्रयास करना, पहली पर एक, सेकंड पर एक, थर्ड पर चार और चौथी पर पांच लोग हैं। ऐसी पांचवी रैंक पर बेटा हम बात करते हैं अंशिका वर्मा, ये ये भी सीतापुर के रहने वाली हैं, सीतापुर से पांचवी रैंक है। सोनम पाठक, इनकी भी पांचवी रैंक है। कन्नौज से अंशु है, उनकी भी पांचवी रैंक है। जालौन से पांचवी रैंक चाहत पटेल की भी है। चित्रकूट से पांचवी रैंक यमुना प्रसाद जी की भी है। बाराबंकी से पांचवी रैंक नैला उबैद की भी है। बरेली से पांचवी रैंक रश्मि गंगवार की आई है। ये आपकी Pathshala 247 के शहर से पांचवी रैंक है इस बार, और हम चाहते हैं कि अगली बार आपके अपने शहर से रैंक आए, टॉप टेन के अंदर आप लोग सेलेक्ट हो, तो आप सभी लोग अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि अगली बार हम उम्मीद रख सकें कि इस इस डिस्ट्रिक्ट से पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी या पांचवी रैंक आ सकती है। बात आपको क्लियर है? तो आज हम आपको पूरी लिस्ट बताने वाले हैं कि कहां कहां से कौन कौन सी रैंक हमारे साथियों ने यानी हमारे छोटे भाई बहनों ने गेन की है, क्योंकि अगली बार हमको भी रैंक लेकर आनी है, इसलिए आप लोगों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी पांचवी पे भी पांच लोग हैं, छठी रैंक पर बहुत सारे लोग हैं। वर्तिका सोनी सीतापुर से है, सातवीं छठी रैंक फिर से मानसी पोरवाल की छठी रैंक है। कन्नौज से कंचन राजपूत पांच सौ पिचासी नंबर है इनके, आप नंबर भी देख सकते हैं। इसके अलावा तनुश्री की छठी रैंक है, प्रज्ञा श्रीवास्तव छठी रैंक है, छठे रैंक पर पल्लवी खरवार जी भी है जिनकी रैंक देवरिया से आई है। बात आप समझ रहे हैं? ठीक है। सातवीं रैंक पर अभिषेक, नियति, अमन गंगवार, ये अमन गंगवार जो है ये पीलीभीत के रहने वाले हैं, बरेली डिस्ट्रिक्ट के पास में डिस्ट्रिक्ट पड़ती है, यानी पीलीभीत से इस बार फिर से सातवीं रैंक आई है और अंशी मौर्य इनकी भी सातवीं रैंक है। यानी सातवीं रैंक पर हम लोग गिनने का प्रयास करना कितने हैं, और भी बहुत सारे साथी हमारे सातवीं रैंक पर आए। सातवीं रैंक पर कुलसुम जहां की रैंक आई है, सातवीं पर गौरी सिंह, सातवीं पर जया शुक्ला, पांच सौ चौरासी नंबर है, सिर्फ एक नंबर का डिफरेंस है। सातवीं रैंक पर स्वाति, अभिषेक, खुशी देवी, राज, अधिराज, क्षितिज लिखा है यार, शिवेंद्र सिंह, अर्पित साहू, पीयूष, आनंद कुमार, तरुण, ऋषि, तनु और चंद्रशेखर शुक्ला। इतने सारे साथी हैं जिनकी सातवीं रैंक आई है। बात आप समझ रहे हैं। इसी प्रकार से हमारे बहुत सारे साथी जिनकी आठवीं रैंक आई है। ये पूरी की पूरी लिस्ट हम आपको टेलीग्राम के माध्यम से दे देंगे और आप इनका स्कूल, इनके नंबर को पता कर सकते हैं कि अगर अगली बार भी आपको रैंक लेकर आनी है तो लगभग इतने ही नंबर के आस पड़ोस आपको नंबर लाने होंगे, क्योंकि ये हमारे सभी साथी प्रेरणा के स्रोत हैं। यानी टॉप टेन के अंदर सिर्फ दस विद्यार्थी नहीं है। अगर टोटल संख्या आप जानेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि कक्षा दस में टॉप टेन के अंदर इतने सारे विद्यार्थी। देखते हैं बेटा, इसके अलावा आठवीं रैंक पे तो बेटा बहुत सारे लोग हैं, ऋतिक कुमार, देव प्रताप सिंह, पारुल, गर्विता, सौरभ, नितिन शर्मा, अनामिका, निशा गुप्ता, साक्षी, तनु, प्रियांशी, तफसीर साहू, शुभ, हिमांशु, हिमांश उपाध्याय, सुमन, खुशी त्रिपाठी, अंशिका यादव, सलोनी जायसवाल, इन सभी लोगों की आठवीं रैंक आई है। यानी आठवीं रैंक पर दस से अधिक लोग हैं जिनकी आठवीं रैंक है। ये सभी के सभी लोग अपने आप को आठवीं रैंक होल्डर कह सकते हैं और इन सभी के नंबर बराबर हैं। इसमें ऐसा नहीं होता है बेटा कि जिसके नंबर अगर बराबर होते हैं तो आपकी मेरिट में रैंक वन टू थ्री में डिफरेंस हो, बिल्कुल नहीं। यानी जैसे आईआईटी नीट की परीक्षा में होता है कि अगर आपके नंबर बराबर हैं तो डेट ऑफ बर्थ के आधार पर आपकी रैंक को डिसाइड किया जाता है। बट यहां पर बेटा आपके नंबर बराबर हैं दो लोगों के, तो दोनों की सेम रैंक हो सकती है। ये इंपॉर्टेंट लाइन आपको। और नवी रैंक पे बेटा नैतिक सिंह, पूजा, पलक, रोहित, हेमंत, मंजू, गोल्डी, अंशुका, हाँ अनुष्का, सोनम, अंशिका, वैष्णवी, शीतल, अक्षय गुप्ता, खुशी राजपूत। इसके अलावा नाइन्थ रैंक पर बेटा और भी बहुत सारे लोग हैं। इसी तरीके से टेंथ पर भी बेटा हमारे बहुत सारे, टेंथ रैंक पर तो सबसे ज्यादा साथी हमारे जो हैं वो दसवीं रैंक पर आए हैं और दसवीं रैंक वाले हमारे साथियों के नंबर है पांच सौ इक्यासी नंबर। बात आप समझ रहे हैं। और यहां पर यह भी सभी साथी टेंथ रैंक तक के ही विद्यार्थी हैं। यानी अगर हम बात करें कि फर्स्ट से लेकर टेंथ रैंक तक कितने लोग हैं यूपी बोर्ड ने जारी किया, तो बेटा एक सौ उनसठ छात्र ऐसे हैं, यानी एक सौ उनसठ बालक ऐसे हैं जिनको टॉप टेन रैंक मिली है। बात आप समझ रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यानी रैंक वन या टू या थ्री या फोर या फाइव सिर्फ एक विद्यार्थी को नहीं मिलती है, एक से ज्यादा बालकों को भी रैंक one two three four five six seven eight nine ten मिल सकती है। यानी यूपी बोर्ड बेटा टॉप टेन रैंक जारी करता है और टॉप टेन रैंक के अंदर हमारे कुल कितने साथी हैं? एक सौ उनसठ साथी हैं। तो सभी साथियों को घर बैठ के हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई हो। ये बधाई के पात्र हैं और आज के हमारे हीरो हैं, मेन बात यह है। ठीक है, इसी प्रकार से बेटा हम ट्वेल्थ क्लास की लिस्ट जारी देखते हैं और ट्वेल्थ क्लास में टॉप टेन के अंदर तो सुनकर आप हैरान रह जाएंगे, इतने सारे हमारे भाई बहन हैं जो टॉप टेन रैंक के अंदर लेकर आए हैं। यानी इसका मतलब यह है कि यूपी बोर्ड में रैंक हासिल करना अगर पूरी प्लानिंग के साथ हम काम करते हैं तो कोई बहुत कठिन काम नहीं है। इस बात को आप बहुत गंभीरता से लेना। अगर आपका भी सपना है कि यूपी बोर्ड में मुझे रैंक one two three four five लेकर आनी है तो उसके लिए बस थोड़ा सा काम करना, थोड़ा सा काम ये करना है कि हमको पहले दिन से प्लानिंग से पढ़ाई करनी होगी और यूपी बोर्ड में कॉपियां कैसे लिखें, क्या करें, क्या पढ़ें, क्या ना पढ़ें, ये सारी की सारी जानकारी आपको Pathshala 247 टीम की तरफ से भरपूर दी जाएगी। तो आप Pathshala 247 की टीम पर पूरा पूरा भरोसा कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, अगली वीडियो जब मैं आपको बताऊंगा कि इन सभी विद्यार्थियों में Pathshala 247 के कितने विद्यार्थी हैं, तो आपको बहुत मजा आएगा जिसे कहते हैं। इसके बाद आते हैं बेटा ट्वेल्थ क्लास की लिस्ट पर, और सबसे शानदार बात है ट्वेल्थ में भी फर्स्ट रैंक जो है वो सीतापुर से ही है। यानी सीतापुर ने बेटा कक्षा 10 और कक्षा 12 में दोनों में पहली रैंक हासिल करी है। और पहली रैंक हासिल करने वाली जो विद्यार्थी हैं वो शुभम वर्मा जी हैं और सीता बाल विद्या मंदिर इंटर कॉलेज महमूदाबाद सीता उसी विद्यालय के छात्र हैं जिसकी कक्षा 10 में रैंक बनाई है, उसी विद्यालय के छात्र हमारे कक्षा 12 में भी पहली रैंक लेकर आए हैं। और पहली रैंक पर बेटा इनके नंबर है 489, यानी 500 में से अगर 489 या 490 या 488 के लगभग नंबर आपके आते हैं तो आप पहली रैंक पर आ सकते हैं। पहली रैंक पर यह भी इकलौते ही हैं बस, और कोई पहली रैंक पर नहीं है। यानी पूरी यूपी में 489 नंबर सिर्फ अकेले जो हैं वो शुभम वर्मा जी के नंबर हैं। सेकंड रैंक पर कई सारे लोग हैं। सेकंड रैंक पर बेटा विशु चौधरी, काजल सिंह, राज वर्मा, कशिश मौर्य, चार्ली गुप्ता और सुजाता पांडे, इन सभी का बस एक नंबर कम है, 488 नंबर है। और इन सभी की बेटा सेकंड रैंक है, यानी पहली रैंक पर सिर्फ एक व्यक्ति है, यानी एक विद्यार्थी हमारे एक भाई बहन है। सेकंड रैंक पर तीन चार लोग हैं, यानी सिर्फ एक रैंक पर एक लौता है, बाकी रैंक पर एक से ज्यादा लोग भी संभव है। यूपी बोर्ड इसी तरीके से लिस्ट जारी करता है। थर्ड रैंक पर बेटा हम बात करें शीतल वर्मा, कशिश यादव, आदित्य कुमार यादव, अंशिका और पलक, यानी एक दो तीन चार पांच। थर्ड रैंक पर हमारे पांच भाई बहन हैं जिनकी तीसरी रैंक आई है और इनका भी बस एक नंबर कम है, 487 नंबर है। बात आप समझ रहे हैं? यानी अगर आप 489, 487, 488 के नंबर लाते हैं तो टॉप थ्री रैंक आपकी पक्की है। अगर आपने भी सपना बनाया है कि भैया मुझे भी इस बार ऐसी ही रैंक में अपना नाम चाहिए तो आपको इतने ही नंबर लाने होंगे। ठीक है, इससे आपको ये पता चल जाता है मेरी कौन सी रैंक आ सकती है। चौथी रैंक पर बेटा बहुत सारे लोग हैं, चौथी रैंक पर मोहम्मद साहिम है, पलक मौर्य है, साधना है, रजित रजित कुमार है, अनिकेत शर्मा जी हैं, लवी हैं और शिवम गुप्ता जी हैं। ये सारे के सारे लोग चौथी रैंक हासिल करते हैं और इनके नंबर एक नंबर फिर से कम 486 नंबर है। इसके अलावा पांचवी रैंक पे अनु है, राहुल है, नूतन, राधिका, स्मृति, अनुभव, पलक, अनिकेत, आस्था, ज्योति, कशिश और सोनाक्षी सोनाक्षी श्रीवास्तव और इन सभी रैंक लोगों की बेटा जो रैंक है वो पांचवी रैंक है। इसके अलावा और भी विद्यार्थी जिनकी पांचवी रैंक आई है। पांचवी रैंक पर बेटा चंदन यादव, सक्षम, निधि, श्वेता, इसके अलावा फैजान, इन सभी साथियों की पांचवी रैंक है। यानी पांचवी रैंक पर बेटा कम से कम दस लोग हैं जिनकी पांचवी रैंक इस बार उन लोगों ने हासिल की है। यानी पांचवी रैंक पर बहुत सारे लोग हैं। और छठी रैंक पर तो बेटा फिर से बात करें, छठी पे राशि, प्रिया, सचिन, रक्षित, शिवा शिवा, प्रियांशी, शिक्षा, यशी, रिया, हर्षवर्धन, श्रेया असिका, रिमझिम, सेजल, सुप्रिया, अनुज, अमन और अंशिका। इन सभी लोगों की छठी रैंक आई और इनके नंबर है बेटा 484 नंबर। यानी सिक्स रैंक पर भी बेटा कम से कम 10-12 लोग हैं जिनकी सिक्स रैंक आई है। इसी प्रकार से वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ये पूरी की पूरी पीडीएफ फ़ाइल मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूँगा। तो सभी साथी Pathshala 247 टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में जो नंबर्स हैं टॉप टेन के अंदर, उनको समझ कर आपको लगेगा कि वाह, ऐसा भी पॉसिबल है। देखते हैं बेटा, सातवीं रैंक पर हमारे साथियों का नाम देखिए, सभी सातवीं रैंक के साथी है ये। सातवीं पर ये भी सभी साथी हैं और इन सभी साथियों के सिर्फ़ 483 नंबर हैं। ये सारे साथी यहाँ तक के सारे साथी सातवीं रैंक है और 482 एक नंबर कम आते ही आठवीं रैंक स्टार्ट हो जाती है। और आठवीं रैंक पर देखते हैं बेटा, ये पूरे के पूरे सारे साथी आठवीं रैंक के और ये सारे साथी आठवीं रैंक के, ये सारी साथ, सारे साथी आठवीं रैंक के यहाँ तक, ठीक है। और नवी रैंक रंजीत कुमार जी से स्टार्ट होती है और नाइन्थ रैंक पर ये सारे साथी, नाइन्थ पे भी ये भी सारे साथी और नाइन्थ पर यहाँ तक के साथी, यहाँ तक के। और दसवीं पर प्रकृति से स्टार्ट होती है और दसवीं रैंक पर साथी गिनना बेटा कितने हमारे, और इन सभी साथियों का 480 नंबर है, ठीक है। यानी टोटल अगर हम बात करें तो कितने साथी हैं हमारे, अगर बात करें पहले नंबर से दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ से बेटा ट्वेल्थ क्लास की पहली नंबरिंग स्टार्ट हो रही है, सीरियल नंबर वन से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ से साथी गिनना ट्वेल्थ क्लास के, ट्वेल्थ क्लास के बेटा साथी गिनेंगे तो 408, यानी टॉप 10 के अंदर 408 साथी। वाओ, यानी आप ऐसा नहीं हो सकता कि आपके नंबर बराबर है तो रैंक में कोई डिफरेंस आए, बिल्कुल डिफरेंस नहीं आएगा। यानी यूपी बोर्ड ने जो 408 छात्रों की लिस्ट जारी करी है, इन सभी की रैंक वन से लेकर 10 के बीच में ही है। बात क्लियर है? इन सभी की रैंक वन से लेकर 10 ही बुलाई जाएगी। और टेंथ क्लास में 159 भाई बहन हमारे, छोटे भाई बहन है 159, जिनको बेटा वन से लेकर टेंथ क्लास तक की रैंक प्राप्त हुई है।
अगर आप लोग भी चाहते हैं कि मुझे टॉप टेन के अंदर रहना है तो ऐसा नहीं है कि आप एक समान नंबर पर आपकी रैंक इधर उधर हो जाएगी, बिल्कुल नहीं है। समान रैंक आने पर आपकी रैंक बराबर ही रहेगी दोनों साथियों। अगर दो साथियों के बराबर नंबर है तो दोनों की रैंक सेम रैंक पुकारी जाएगी। क्लियर? तो आप लोग भी अपना सपना बनाइए कि इस बार यूपी बोर्ड में कक्षा 10 और कक्षा 12 में 2025 का जब पेपर देंगे तो हमारी भी रैंक टॉप 10 के अंदर आनी चाहिए और एक से ज्यादा विद्यार्थी संभव हैं। तो इसीलिए ये बहुत अच्छी बात है कि रैंक वन टू थ्री फोर पर भी कितने भी साथी हो सकते हैं, उसमें एक हमारा नाम होना चाहिए। ऐसे सपने के साथ आज से ही हम लोग अपनी तैयारी को प्रारंभ करते हैं। और इन सभी साथियों के लिए Pathshala 247 टीम की ओर से बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बहुत ये बधाई के पात्र हैं। और आप सभी लोग भी घर बैठ के इनके लिए क्लैपिंग करें कि भैया आप सभी लोग रैंक लेकर आए हैं और इस बार हमको भी आपकी तरह रैंक लेकर आनी है। अपने छोटे भाई बहनों को ज्ञान देंगे लगातार हम लोग। आप जहां भी जिस डिस्ट्रिक्ट में हैं अपने सभी छोटे भाई बहनों को रैंक हासिल करने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं इसके बारे में जरूर बताएं। और Pathshala 247 की पूरी टीम रैंक होल्डर्स के इंटरव्यू के साथ बहुत जल्दी आपके साथ हाजिर होने वाली है। तो उम्मीद करता हूं ये सारी बातें आपको मेरी समझ में आई होंगी और ये इंस्पिरेशन वीडियो है हमारे लिए, ठीक है। तो आपको बहुत ध्यान रखना है इस बात के लिए। तो इन्हीं अच्छी अच्छी बातों के साथ अब हम विदा लेते हैं। बाकी हम समय मिलते रहेंगे आप लोगों से और आप लोगों को गाइड और मोटिवेट करते रहेंगे। तो जय हिंद, जय भारत, जय हिंद।